इन नवजवानों को अंगिनत नए आउसर देने वाला बजेट है। इस बजेट से शिच्छा और स्कील को नई स्केल मिलेगी। ये मिडल क्लास को नई ताकत देने वाला बजेट है। ये जनजातिय समाच दलीत पिछड़ों को ससक्त करने की मजबूत योजनाओं के साथ आया है। इस बजेट से महिलाओं की आर्थिक भागेदारी सुनिस्षित करने में मदन मिलेगी। इस बजेट से छोटे व्यापारियों, मसमिस को और लगूत जोगों को उसकी प्रगति का नया रास्ता मिलेगा। बजेट में मैनुफेक्टरिंग पर भी बल है, इंफ्रास्त्रक्चर पर भी बल है। इससे आर्थिक विकास को नई गती मिलेगी और गती को भी निरंतरता मिलेगी। साथियों, रोजगार और स्वरोजगार के अभूत पुर्व अवसरवण ये हमारी सरकार की पहचान रही है। आज का बजेट इससे और सुद्रुड करता है। देश और दुनिया ने पियलाई स्कीम की सफलता देखी है। अब इस बजेट में सरकार ने एंप्लोईमेंट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम की गोशना की है। इससे देश में करोडों करोडों नए रोजगार बनेंगे। इस योजना के तहट जीवन में पहली नोकरी पाने वाले युवा की पहली तनक्वा हमारी सरकार देगी। स्कील डवलप्मेंट और उच्च सिख्षा के लिए मदद हो या फिर एक करोड नवजवानों को इंटरंशिप की योजना इससे गाउं के गरीब के मेरे नवजवान साथी मेरे बेटे बेटी देश की टॉप कंपनियों में काम करेंगे। उनके सामने संभावनाओं के नए द्वार खुलेंगे। हमें हर शहर, हर गाउं, हर गर एंटरप्रिनर्स बनाना है। इसी उद्देश से बिना गरंटी के मुद्रा लोन की लिमिट को 10 लाग से बढ़ाकर 20 लाग रुपी किया गया है। इससे छोटे कारवबारियों, विशेश रुप से महलाओं, दलीत, पिछडे, आदिवासी परिवारों में स्वरोजगार को बल मिलेगा। साथियों, हम सब लोग मिलकर भारत को ग्लोबल मैनिफेक्टरिंग हब बनाएंगे। देश का MSME सेक्टर मद्यमबर्ग से जुड़ा हुआ है। एक प्रकार से MSME सेक्टर की उनर्शिप मद्यमबर्ग गही है। और इसी सेक्टर से गरीबों को जादा से जादा रोजगार मिलता है। छोटे उद्योगों की बड़ी ताकत उस दिशा में हमारा एहम कदम है। इस बजेट में MSME के लिए Ease of Credit बढ़ाने वाली नई योजना का एलान किया गया है। manufacturing और exports ecosystem को हर जीले तक ले जाने के लिए बजेट में एहम गोशना की गई है। e-commerce, export hubs और food quality testing के लिए 100 units ऐसे कदमों से one district, one product भियान को गती मिलेगी। साथियों, ये budget हमारे startups के लिए, innovation ecosystem के लिए देर सारे नए अवसर लेकर आया है। space economy को बढ़ावा देने के लिए एक हजार करोड रूपय का fund हो, angel tax हटाने का फैसला हो, ऐसे कई सारे कदम इस budget में उठाए गए है। साथियों, record high capex economica एक driving force बनेगा, 12 नए industrial nodes, देश में नए satellite towns का विकास, और 14 बड़े शहरों के लिए ट्रांजिस्ट प्लांज, इससे देश में नए economic हब विक्सित होंगे और बहुत बड़ी संध्या में नए रोजगार बनेगे। साथियों, आज defense exports records तरपर है, इस budget में defense sector को आत्म निर्भर मनाने के लिए अनेत प्रावधान किये गए हैं। आज पूरी दुनिया में भारत के प्रती आकर्शन बड़ा है, और भारत में तूरिजम के खेत्र में नई संभावनाय बनी हैं। तूरिजम खेत्र गरीब और मद्यम्वर के लिए कई अवसर लेके आता है। इस बजेट में तूरिजम खेत्र भर भी विशेथ बल दिया गया है। साथियों, NDA सरकार ने पिछले दस साल में ये सुनिशित किया है कि गरीब और मद्यम्वर को लगातार टैक्स से राहत मिलती रहे। इस बजेट में भी इंकम टैक्स में कटोती और स्टेंडर्ड डिड़क्शन में बुद्धिक का फैसला लिया गया है। TDS के नियमों को भी सरल किया गया है। इन कदमों से हर टैक्स प्यर को अतिरिक्त बचत होने वाली है। साथियों देश के विकास के लिए भारत के पूर्वी छेत्र का संपोर्ण विकास पुर्वो दैक्स के विजंद्वारा हमारे इस अभ्यान को नई गती नई उर्जा मिलेगी। हम पूर्वी भारत में कई महत्वपूर्ण इंफ्रसेक्टर जैसे हाइवेज, वाटर प्रोजेक्स और प्रावर प्रोजेक्स का निर्बान कर विकास को नई गती देंगे। साथियों, इस बजेट का एक बहुत बड़ा फोकस देश के किसान है। अन भंडारण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम के बाद अब हम वेजिटेबल प्रोडॉक्शन क्लस्टर्स बनाने जा रहे हैं। इससे एक और छोटे किसानों को फल्क सबजियों अन्य उपज के लिए नए बजार मिलेंगे, बहतर दाम मिलेंगे। तो दूसरी और हमारे मद्यंबर के लिए फल्क सबजियों की उपलबदता बढ़ेगी और परिवार के लिए पोशन भी सुनिस्टित होगा। कृसिक छेत्र में भरत का आत्मनिर्भर बनना समय की मांग है। इसलिए दलहन, तिलहन की पैदावर बढ़ाने के लिए किसानों को मदद की गोशना की गई है। साथियों, देश में गरीबी समाप्त हो, गरीब का सतक्ति करण हो, इस दिशा में भी आज के बजेट में प्रमुग गोशना की गई है। गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनाना तै हुआ है, जन जातिय उन्नत ग्राम अभियान, सेक्चुरेशन एप्रोच के साथ पांच करोड आदिवासी परिवारों को मुलबुत सुभिधाओं से जोडा जगा। इसके अलावा ग्राम सड़क योजना पचीस हजार नए ग्रामिन छेत्रों को आल वेजर रोड से जोड़ेगी। इसका लाव देश के सभी राज्यों के दूर दराज गाउं को मिलेगा। साथ क्यों आज का बजेट नए अवसर नई उर्जा लेकर आया है। ये डेर सारे नए रोजगार, स्वरोजगार के आउसर लेकर आया है। ये बेटर ग्रोथ और ब्राइट फूचर लेकर आया है। आज का बजेट भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनाने के उस पूरी प्रक्रिया में कैटेलिस्ट का काम करेगा। विक्सित भारत की एक ठोस निव रखेगा। सभी देश वास्यों को बहुत बहुत सुपकामना है। है टूँ सुपकामना है।